अगर आप lic एजेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Ananda से जुड़े कुछ सवालों के आंसर। तो इसलिए ये वीडियो होने वाला है सिर्फ lic एजेंट्स के लिए। इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि Ananda के जरिए आप मैक्सिमम कितना सम एश्योर्ड की Policy कर सकते हैं और कितना प्रीमियम मैक्सिमम उसमें हो सकता है, और अगर आपकी Policy में Medical है तो उस Policy को Ananda से कैसे करेंगे, और अगर दोस्तों Division Case है तो उसे Ananda के जरिए कर सकते हैं या नहीं, और अगर किसी की उम्र 18 साल से नीचे है तो उस Policy को क्या आप Ananda से कर सकते हैं या नहीं, और अगर दोस्तों आप Ananda के जरिए Policy कर रहे हैं और उसमें नॉमिनी माइनर है तो उस केस में अपॉइंटी का ऐड करने का ऑप्शन आता है या नहीं, और आता है तो आगे का प्रोसेस क्या है। इन सभी सवालों के आंसर जानने के लिए वीडियो को देखते रहिए। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें जिससे कि आपको आगे आने वाली वीडियो टाइम से मिल पाए। तो बात करते हैं पहले सवाल की। तो सबसे पहले बात करते हैं Maximum sum assured और मैक्सिमम प्रीमियम की, कितनी हो सकती है Ananda के जरिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पहले आप 10 लाख के सम एश्योर्ड तक की Policy कर सकते थे, लेकिन अब आप 1 करोड़ तक की भी Policy कर सकते हैं। जी हाँ, आप 1 करोड़ तक की Policy भी Ananda के जरिए कर सकते हैं, लेकिन उसमें कंडीशन ये है कि वो Policy नॉन Medical होनी चाहिए। दोस्तों पहले आप 10 लाख के सम एश्योर्ड तक की Policy कर सकते थे, उससे ऊपर की Policy करने का कोई भी ऑप्शन नहीं था, लेकिन अब आपके पास ऑप्शन आ गया है। अब 10 लाख से ऊपर की Policy की जा सकती है, कोई भी लिमिट नहीं है। अब आप 1 करोड़ तक की Policy कर सकते हैं, लेकिन उसके अंदर एक कंडीशन है कि वो Policy नॉन Medical होनी चाहिए। तो दोस्तों नॉन Medical की जो रिक्वायरमेंट है उसकी डिटेल आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं नॉन Medical के अंडर 18 से 35 साल की उम्र तक के व्यक्ति की 1 करोड़ तक की Policy हो सकती है, और उसके लिए कौन-कौन से प्लान अवेलेबल हैं उसकी लिस्ट आप नीचे देख सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं Medical वाले प्रपोजल को कैसे करते हैं। मैं यहाँ पर आपको कोई प्रोसेस नहीं दिखाने वाला, मैं सिर्फ आपको बताने वाला हूं कि आप Medical वाले प्रपोजल को कर सकते हैं Ananda से या नहीं। तो इसका आंसर है जी हाँ, यस, आप Medical वाले प्रपोजल कर सकते हैं Ananda के जरिए, लेकिन इसमें आपका केवल उसमें एफएमआर लगना चाहिए। अगर उसमें कोई स्पेशल रिपोर्ट आ रही है तो उस केस को आप Ananda के जरिए नहीं कर सकते। उस केस में होगा क्या, आप एफएमआर को ऑनलाइन Ananda पे तो अपलोड कर नहीं सकते क्योंकि वहां पर ऑप्शन नहीं है, लेकिन आप नॉर्मल जैसे सारे प्रपोजल को भरते हैं वैसे ही भर दीजिए और उसके बाद जो आपकी एफएमआर है उसे अपनी ब्रांच में जाकर फीड करा दीजिए, आपका केस हो जाएगा। तो दोस्तों अब बात आती है टर्म राइडर की। अगर आप अपनी Policy में टर्म राइडर दे रहे हैं और आप उस Policy को Ananda से करना चाहते हैं तो उस Policy को किया जा सकता है। आपको बस उसका Medical अपनी ब्रांच में सबमिट करना होगा और केस को जैसे आप भरते आ रहे हैं वैसे ही भर देना है, आपका प्रपोजल कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं Division Case है तो उसका क्या प्रोसेस है। डिवीजन वाले केस अभी Ananda से नहीं हो रहे हैं, लेकिन इन फ्यूचर अगर अब कोई अपडेट आती है तो मैं आपको बता दूंगा। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। और अगर नॉन Medical केस है तो वो डिवीजन से हो जाएगा। तो दोस्तों अब बात आती है अगर किसी की उम्र 18 साल से कम है और उसे Ananda से करना चाहते हैं तो ये पॉसिबल अभी तक नहीं है। इन फ्यूचर हो सकता है ऐसा कोई प्रोसेस आ जाए जिससे हम 18 साल से नीचे वाले बच्चों की Policy कर पाएं। तो दोस्तों अभी आपके पास सिर्फ यही ऑप्शन अवेलेबल है कि जिसकी उम्र भी 18 साल से ऊपर है सिर्फ उन्हीं की Policy आप कर पाएंगे। और दोस्तों अब बात आती है अगर आप नॉमिनी माइनर को बनाना चाहते हैं और Ananda से Policy कर रहे हैं तो उस केस में होगा क्या, जब आप अपॉइंटी को ऐड करेंगे तो उस केस में अपॉइंटी के पास भी ओटीपी जाएगा, तो हमें उसे भी वेरीफाई करना होगा और वेरीफाई होते के साथ ही आप अपना नॉमिनी माइनर भी बना सकते हैं। तो दोस्तों ये थे कुछ Ananda से जुड़े सवाल। अगर आपका भी कोई सवाल है तो कमेंट करके मुझसे आप पूछ सकते हैं, मैं उनका जवाब जरूर दूंगा। वीडियो अच्छी लगी तो Like करना और चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे आप जुड़ सकते हैं, जिससे आपको आगे आने वाली वीडियो मिलती रहे टाइम से। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।